हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Shuchita classes में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज हम सीखेंगे, हमारे पास एक नंबर है 216, इसका हमें क्या करना है, Cube Root निकालना है। तो फ्रेंड्स Cube Root क्या होता है? Cube Root बेसिकली वो नंबर होता है जिसको कि हम आपस में थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करके जो नंबर हमें रिक्वायर्ड है यानी कि 216 वो नंबर हमें मिल जाए। ठीक है, चलिए आइए स्टार्ट करते हैं तो और आपको समझ में आएगा। तो हम इसे क्या करेंगे, Prime Factorisation Method से हमें निकालना है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू वन एंड सिक्स, टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन लिख लिया। तो आप जानते हो कि यहाँ पर ये क्या है, इवन नंबर है, सिक्स क्या है, इवन नंबर है, तो ये टू से इजीली डिविजिबल है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, टू से इसे डिवाइड करेंगे। तो ये क्या होगा, वन टाइम जाएगा, फिर यहाँ पे क्या होगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, और फिर ये सिक्सटीन, तो सिक्सटीन को एट टाइम्स जाएगा। तो ये आ गया यहाँ पे one hundred and eight. One hundred and eight, यहाँ पर एट क्या है, इवन नंबर है, तो ये फिर से क्या होगा, ये टू से डिवाइड हो जाएगा। ठीक, तो हम इसे क्या करेंगे, फिर से इसे हम टू से डिवाइड करेंगे। तो अब क्या होगा, ये फाइव टाइम्स जाएगा, फिर ये एट है तो ये क्या हो गया, फोर टाइम्स जाएगा। ठीक, अब हम इसे क्या करेंगे, यहाँ पे फिर से ये क्या है, इवन नंबर है, तो ये फिर से जो है ये क्या होगा, टू से फिर से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या होगा, टू टू ज़ा फोर, वन आया, सेवन, सेवन टाइम्स जाएगा, तो ये, ये हो गया। ठीक है, तो ये ट्वेंटी सेवन आ गया। अब ये सेवन क्या है, ये ऑड नंबर है, तो ये अब क्या होगा, टू से डिवाइड नहीं होगा, लेकिन अब ये क्या होगा, उससे नेक्स्ट नंबर टू से नेक्स्ट नंबर क्या होता है, थ्री होता है, तो थ्री के टेबल में क्या होता है, ट्वेंटी सेवन आता है। ठीक है, तो हम अब क्या करेंगे कि इसको हम थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ गया, नाइन हो गया। अब ये नाइन किससे डिवाइड हो सकता है, अगेन ये थ्री से डिवाइड होगा, तो हम इसे क्या करेंगे, फिर से थ्री से डिवाइड जब करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन। ठीक, अब यहाँ पे हमारे पास क्या बचा, थ्री बचा। इसको हम फिर को फिर से थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री वन ज़ा थ्री। ठीक, हम किसी भी, जब हम Prime Factorisation Method से कोई चीज़ करते हैं, डिवाइड करते हैं, तो हम तब तक डिवाइड करते रहते हैं जब तक कि लास्ट में वन ना आ जाए। ठीक है, तो अब हम इसका क्या करते हैं कि हम इसके फैक्टर्स को लिख लेते हैं। तो इसको हम किस तरह से लिखेंगे, टू वन सिक्स है, तो इसके फैक्टर्स हम ऐसे लिख लेंगे कि two into two into two into three into three into three.
ठीक है? अब हमें करना क्या है? करना तो हमें क्या ये है कि हमें इनका Cube Root निकालना है। ठीक है? तो अब हम इसको इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, तो थोड़ा ध्यान से समझना। इसको हमने 216 को एज इट इज़ लिखा और यहाँ पर हमने क्या किया, इनका क्या किया कि इनको क्लब कर दिया, इनका एक ग्रुप बना दिया। ठीक है? इन तीन तीन का एक क्या किया, ग्रुप बना दिया। तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं ना कि टू और यहाँ पे क्यूब कर दिया, मल्टीप्लाई, ये वाला मल्टीप्लाई ले लिया और यहाँ पर क्या किया, इस थ्री को लिखा और यहाँ पर ये इसका भी क्यूब कर दिया। ठीक है, हम इसको बार बार लिखने के बजाय हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्यूब लगा देंगे। इसका मतलब भी यही होता है कि टू को हमें थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, थ्री को हमें थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो अब हम इसको क्या करेंगे, अब हमें ये क्या करना है, इसका Cube Root निकालना है। तो 216 है, इसका क्या करना है, Cube Root निकालना है। इसको इस फॉर्मेट में लिखा जाता है। ठीक, इधर की तरफ हम इसका क्या कर रहे हैं, Cube Root निकालने का साइन लगा रहे हैं, तो इधर भी हमें सेम प्रोसेस फॉलो करना होगा। टू है, यहाँ पे थ्री और यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री का Cube Root. ठीक है, अच्छा इसका नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि यहाँ पर हम 216 को तो एज इट इज़ लिख देंगे। यहाँ पर इसका नेक्स्ट स्टेप एक होता है, देखो ये चीज़ रफ में करने वाली है लेकिन हम आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहे हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में आए। यहाँ पर अगर ये थ्री लिखा हुआ है तो जब हम इसको ओपन करेंगे तो ये इस फॉर्मेट में आ जाता है, वन अपॉन थ्री इंटू, ये पावर में ही रहेगा, इंटू वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो ये क्या होगा, ये थ्री और ये थ्री और ये थ्री आपस में क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। ये थ्री ये थ्री आपस में क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो अब यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पर भी वन पावर बची, थ्री की पावर वन बची, यहाँ पे टू की पावर वन बची। ठीक है, यहाँ पर ये टू वन सिक्स को हमने एज इट इज उतार लिया, इज इक्वल टू, अब हमारे पास क्या बचा, टू की पावर वन बची थी, जिसे फिर से लिखने का कोई मतलब नहीं है, थ्री की पावर वन बची थी, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपल इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पर क्या हो गया, three into two is equal to क्या हुआ, सिक्स आ गया। तो सिक्स ही क्या है, टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन का Cube Root है। सिक्स को जब हम आपस में, इसका मतलब ये होगा कि सिक्स को जब हम थ्री टाइम्स आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि अगर हम जो है Cube Root, अगर हमें सिक्स का, टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन का निकालना है तो क्या होगा, अगर हम six into six into six करेंगे तो is equal to two one six आना चाहिए। और यही इसका क्या है, आंसर हो गया। यानी कि आंसर क्या हो गया, आंसर क्या हो गया, सिक्स। तो आंसर हो गया cube root of two hundred and sixteen is equal to क्या हो गया? सिक्स। और यही इसका आंसर है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए। और हाँ, कमेंट करना नहीं भूलिएगा। Okay, bye bye.